हेलो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको MS Word के top five amazing tips and trick बताने वाले हैं जो शायद आज से पहले आपने देखे भी नहीं होंगे। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको दिखाने वाला हूं कौन कौन से मैं आपको टिप्स एंड ट्रिक बताने वाला हूं, उसके बाद दोस्तों मैं आपको प्रैक्टिकली सिखाऊंगा। तो दोस्तों आइए स्टेप बाय स्टेप सभी के बारे में सीख लेते हैं। दोस्तों नंबर फर्स्ट वाला टिप्स एंड ट्रिक रहेगा, किसी भी नंबर को शब्द में कैसे बदलें। यदि आपके पास कोई भी नंबर है तो आप उस नंबर को शब्द में कैसे चेंज कर सकते हैं, वो भी MS Word में। आप एम एस एक्सेल में तो चेंज कर लेते हैं, लेकिन आप MS Word में कैसे चेंज कर सकते हैं, बस आपको छोटा सा फॉर्मूला लगाना है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं छियानवे हज़ार एक सौ पैंतीस, आप इसको मैंने यहाँ पे चेंज किया, देख सकते हैं नीचे आपको दिखाई दे रहा होगा ninety six thousand one hundred thirty five. इस तरह से आप कैसे चेंज कर सकते हैं और कुछ ही सेकंडों में। नंबर दूसरी हमारी टिप्स एंड ट्रिक रही, किसी भी दो या दो से अधिक नंबर को कैसे काउंट कर सकते हैं। जैसे मान लो आपकी टेबल है, आपने MS Word में टेबल बना के रखी है और आपको यहाँ पे नंबर काउंट करने हैं। जैसे आपने यहाँ पे देख सकते हैं नेम मैंने यहाँ पे बना के रखा है, ठीक है, हिंदी में आपके सत्तर आए, अठहत्तर आए और आपके यहाँ पे छप्पन और यहाँ पे नवासी, ठीक है। और यहाँ पे आप इन सबको यहाँ पे काउंट कैसे कर सकते हैं कुछ ही सेकेंडों में यहाँ पे काउंट करके देख सकते हैं दो सौ तिरानवे रखे भी हैं। आप इस तरह से कैसे काउंट कर सकते हैं, ठीक है। और हमारी तीसरी टिप्स एंड ट्रिक रहेगी, पैराग्राफ कैसे ले सकते हैं। मान लो आपको MS Word में कुछ ही सेकंडों में कितना भी बड़ा पैराग्राफ लेना चाहते हो वो आप कैसे ले सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे लेके भी रखा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। यदि आप कंप्यूटर सेंटर पर पढ़ाते हैं, लोगों को स्टडी कराते हैं, लोगों को कंप्यूटर कोर्स वगैरह सिखाते हैं, तो आपको ज़रूरत पड़ती होगी पैराग्राफ की, तो आप कैसे ले सकते हैं। और नंबर फोर्थ हमारी टिप्स एंड ट्रिक रहेगी, किसी भी नंबर को आप मल्टीप्लाई कैसे कर सकते हैं, प्लस कैसे कर सकते हैं, जोड़ कैसे सकते हैं, माइनस कैसे कर सकते हैं, वो भी फॉर्मूले की मदद से। जैसे कि आप यहाँ पे देख भी सकते हैं या आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा हो, आप कैसे जोड़ सकते हैं, कैसे मल्टीप्लाई वगैरह कर सकते हैं। जैसे आपने देख सकते हैं यहाँ पे मैंने लिख के भी रखा है। इसे यदि मान लो प्लस प्लस इस तरीके से आपको पचास पचास जोड़ने हैं तो आप कैसे जोड़ सकते हैं। और नंबर पाँच हमारी टिप्स एंड ट्रिक रहेगी दोस्तों, एवरेज आप कैसे निकाल सकते हैं, मैक्सिमम कैसे निकाल सकते हैं, मिनिमम कैसे निकाल सकते हैं। जैसे आपकी ये टेबल है, आप इस टेबल में, अभी तो ये छोटी टेबल है, बड़ी टेबल में आप यहाँ पे जैसे इतनी बड़ी नंबर है, ठीक है, इतने नंबर है, इसमें से आप कैसे पता कर सकते हैं इसमें से सबसे छोटा कौन सा नंबर। अभी तो आप इजीली पता कर लेंगे क्योंकि अभी छोटी टेबल, यदि बड़ी टेबल होगी तो आप नहीं पता कर पाएंगे। तो आप फॉर्मूले की मदद से कैसे पता कर सकते हैं, आप इसमें से कैसे पता कर सकते हैं सबसे छोटा नंबर कौन सा है, आप एवरेज कैसे पता कर सकते हैं। दोस्तों सभी के बारे में आपको प्रैक्टिकली सिखाने वाला हूं। यदि आप जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं तो आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना होगा। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, यदि आप कंप्यूटर कोर्स के नोट्स वगैरह, टैली कोर्स के नोट्स वगैरह और भी बहुत सारे नोट्स वगैरह डाउनलोड करना चाहते हो, यदि आप प्रैक्टिकली आर्टिकल वगैरह सीखना चाहते हो, एम सी क्यू वगैरह लगाना चाहते हो ट्रिपल सी के, यदि आप कंप्यूटर का पूरा कोर्स सीखना चाहते हो तो आप हमारी इस वेबसाइट पर जाके आराम से पी डी एफ डाउनलोड कर सकते हो।
जिसका नाम है W W W dot G S R Bajrang seventy dot com. आपको सिंपली गूगल पे टाइप करना होगा और ये हमारी वेबसाइट ओपन हो जाएगी। वहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी, आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों आइए प्रैक्टिकली सीख लेते हैं। दोस्तों आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले जो मैंने यहाँ पे लिख के रखा है, ठीक है, इसको मैं यहाँ पे इरेज कर देता हूँ ताकि मैं आपको प्रॉपर तरीके से सभी के बारे में सिखा सकूँ। ठीक है, मैंने यहाँ पे इरेज सारा कुछ यहाँ पे कर दिया, देख सकते हैं इस तरीके से। अब दोस्तों मैं आपको प्रैक्टिकली सभी चीज़ों के बारे में बताने वाला हूं कि आपको क्या क्या करना है। तब तक दोस्तों मैं आपको इनको इरेज कर रहा हूं। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि दोस्तों आपके लिए हम इतनी मेहनत करते हैं, इतने अच्छे अच्छे कंटेंट ढूंढ ढूंढ के लाते हैं, तो आपका एक यहाँ पे सब्सक्राइबर तो बनता है। ठीक है, आपको उसमें पैसे खर्च नहीं होते, तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। यदि वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और पसंद नहीं आती तो आपकी इच्छा है, आप उसे डिसलाइक भी कर सकते हैं। दोस्तों आइए प्रैक्टिकली सीख लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले हमारी ट्रिक कौन सी थी, चलो मैं आपको दिखाता हूँ। नंबर वन, नंबर वन हमारी ट्रिक कौन सी थी, यानी किसी भी नंबर को शब्द में कैसे बदलें। जैसे आपका कोई भी नंबर, जैसे हमारे नंबर है छियानवे हज़ार एक सौ पैंतीस, इसको आप शब्द में कैसे चेंज कर सकते हो। चलो मैं आपको MS Word में लेके चलता हूँ, मैं आपको प्रैक्टिकली सिखाता हूँ। जैसे मैं यहाँ पर आ चुका हूँ, ठीक है, सबसे नीचे मैं जाता हूँ और मैं आपको समझाता हूँ। जैसे दोस्तों मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे सबसे नीचे यहाँ पे आ चुका हूँ, देख सकते हैं इस तरीके से। जैसे यहाँ पर मैं कोई भी नंबर लिख लेता हूँ, जैसे दोस्तों मैंने यहाँ पे नंबर लिखा, देख सकते हैं इस तरीके से मैंने इतना बड़ा यहाँ पे नंबर लिख लिया। यदि आप इसको शब्द में चेंज करना चाहते हो, ठीक है, तो कैसे कर सकते हो। सबसे पहले आपको अपने माउस से इसको सिलेक्ट करना होगा। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ एफ नाइन को प्रेस करना होगा। चलो मैं यहाँ पे प्रेस करता हूँ, कंट्रोल प्लस एफ नाइन। जैसे ही आप कंट्रोल के साथ एफ नाइन को प्रेस करें तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट यहाँ पे आ जाएगा, जैसे कि आपको दिखाई भी दे रहा होगा। इसको मैं ऊपर यहाँ पे ले लेता हूँ, देख सकते हो ऊपर आ चुका है। कर्ली ब्रैकेट आने के बाद आपको क्या करना है, सबसे आगे जाना होगा, ठीक है। सबसे आगे जाने के बाद आपको यहाँ पे इक्वल लगाना है, इक्वल का साइन इस तरीके से लगाना होगा। इक्वल का साइन लगाने के बाद आपको सबसे पीछे जाना होगा नंबर के। इसके बाद दोस्तों आपके कीबोर्ड पर यहाँ पे फॉरवर्ड स्लैश दिख रहा होगा, ठीक है, आप उसको यहाँ पे लगा सकते हैं। बैक स्पेस के जस्ट नीचे होगा, आप कीबोर्ड में देख सकते हैं। फॉरवर्ड स्लैश लगाने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा इंटू, ठीक है, इस तरीके से आपको इसका यहाँ पे साइन लगाना होगा, देख सकते हैं इस तरीके से स्टार लगाना होगा। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे लिखना होगा C A R D card text, इस तरीके से देख सकते हैं कार्ड टेक्स्ट। कार्ड टेक्स्ट लिखने के बाद आपको अपने कीबोर्ड से एफ नाइन बटन को प्रेस करना है। चलो मैं यहाँ पे प्रेस कर लेता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे एफ नाइन को प्रेस किया तो अभी आप देखेंगे जो मेरी संख्या थी वो यहाँ पे देख सकते हैं चेंज हो चुकी है, जैसे कि आपको दिखाई दे रहा होगा five hundred sixty seven thousand eight eight hundred ninety five, ठीक है, जैसे कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा हुआ है। चलो मैं क्या करता हूँ, इसको मैं वापस इसको मैं कर देता हूँ इस तरह से संख्या में, ठीक है। देख सकते हैं ये कोड आपको लगाना है, इस कोड को आप यहाँ पे कॉपी भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप किसी भी नंबर को आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। यदि मान लो आप कंट्रोल के साथ एफ नाइन नहीं दबाते, सॉरी यहाँ पे एफ नाइन नहीं दबाते, तो आप यहाँ पे राइट क्लिक करके और आपको पे दिखाई दे रहा हो इस तरीके से सकते हैं अपडेट फील्ड, आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर दें तब भी आप इसको चेंज कर सकते हैं। यदि आपके चेंज हो चुका है, ठीक है, यानी जो आपके पे शब्दों में चेंज हो चुका है, यदि आप फिर से इसको फॉर्मूला देखना चाहते हैं इसमें कौन सा फॉर्मूला लगाया, तो आप सिंपली इसके ऊपर यहाँ पे क्लिक करेंगे और आपको पे दिखाई दे रहा है टॉगल फील्ड कोड, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको पे दिखाई देगा इसमें कौन कौन सा कोड लगा है। तो आप इस तरीके से यहाँ पे किसी भी नंबर को शब्द में चेंज कर सकते हैं कुछ ही सेकंडों में। तो दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा। इसके बाद दोस्तों हमारी नंबर टू पे टिप्स एंड ट्रिक आती है, किसी भी दो या दो से अधिक नंबर को काउंट कैसे करें। जैसे मान लो आपकी टेबल है, जैसे कि आपको दिखाई दे रहा होगा, यदि मान लो आप इस टेबल में आपने यहाँ पे इस तरीके से नंबर नेम वगैरह लिख के रखे हैं, ठीक है, इंग्लिश हिंदी वगैरह इस तरीके से लिख के रखी है। यदि मान लो आप इस नंबर को यहाँ पे काउंट करना चाहते हैं, टोटल करना चाहते हैं बिना कैलकुलेटर के, बिना मोबाइल के, तो आप आसानी से कर सकते हैं MS Word में। चलो मैं आपको बताता हूँ, मैंने यहाँ पे टेबल बना के भी रखी MS Word में, देख सकते हैं इस तरीके से। ये देख सकते हैं मैंने यहाँ पे टेबल वही टेबल है यहाँ पे बना के रखी। जैसे मैंने यहाँ पे दो सौ तिरानवे यहाँ पे काउंट भी करके रखे। चलो मैं इसको हटा देता हूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ। ये काउंट करने के लिए दोस्तों आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ एफ नाइन को प्रेस करना होगा। कंट्रोल के साथ एफ नाइन को प्रेस करने के बाद आपके सामने पे कर्ली ब्रैकेट आ जाएगा। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना होगा, आपको सिंपल यहाँ पे इक्वल का साइन लगाना है। इक्वल का साइन लगाने के बाद आपको यहाँ पे लिखना होगा सम। सम में क्या होता है, जोड़ना। जैसे आपने भी एम एस एक्सेल में फॉर्मूला लगाया होगा। सम लिखने के बाद दोस्तों आपको क्या करना होगा, अब आपको यहाँ पे क्या करना, आपको सिंपल यहाँ पे ब्रैकेट लगाना इस तरीके से देख सकते हैं। छोटा सा ब्रैकेट लगाने के बाद आपको यहाँ पे लिखना होगा एबॉव, इस तरीके से देख सकते हैं। एबॉव लिखने के बाद आपको यहाँ पे ब्रैकेट को बंद करना होगा। जैसे दोस्तों आप ब्रैकेट को, इसको मैं थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ ताकि आपको फॉर्मूला एक ही लाइन में यहाँ पे दिखे, देख सकते हैं। और यहाँ पे थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ इस तरीके से देख सकते हैं। ब्रैकेट को आपको बंद करना होगा। आपको सिंपली छोटा सा इस ये फॉर्मूला लगाना, कर्ली ब्रैकेट लगाना, उसके बाद आपको इक्वल लगाना, सम लिखना है, इसके बाद आपको कोष्टक लगाना, एबव लिखना है, इसके बाद आपको कोष्टक बंद करना। इसके बाद दोस्तों आपको अपने कीबोर्ड से एफ नाइन को प्रेस करना है। जैसे दोस्तों आप एफ नाइन को प्रेस करें, आप देखेंगे आपके यहाँ पे टोटल आ जाएगा, जैसे कि आपको दिखाई दे रहा होगा। दोस्तों इस तरीके से आप कुछ ही सेकंडों में टोटल कर सकते हैं। इसी तरीके से दोस्तों आपको और भी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। आपने यहाँ पे टोटल तो सीख लिया। इसके बाद दोस्तों हमारी नंबर तीसरी जो टिप्स एंड ट्रिक आती है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। नंबर तीसरी हमारी कौन से, पैराग्राफ। यदि मान लो आप MS Word में पैराग्राफ लेना चाहते हो तो आप कैसे ले सकते हैं, चलो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे आपका ये MS Word है, यहाँ पर आपको पैराग्राफ लेना है तो आप कैसे लेंगे, इसको मैं हटा देता हूँ यहाँ से, ठीक है। अब देखो पैराग्राफ लेने के लिए एक छोटा सा फॉर्मूला होता है, आपको सिंपली यहाँ पे इक्वल लगाना है, इसके बाद आपको लिखना R A N D rand.
इसके बाद दोस्तों आपको शिफ्ट बटन दबा के आपको यहाँ पे कोष्टक लगाना होगा। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, जितने आपको पैराग्राफ लेने हैं वो आपको टाइप करना होगा। जैसे मैं पांच पैराग्राफ लेना चाहता हूँ, पांच पैराग्राफ लिखने के बाद आपको यहाँ पे कॉमा लगाना होगा। इसके बाद दोस्तों आप कितनी लाइन के पैराग्राफ लेना चाहते हैं वो आप टाइप कर सकते हैं। जैसे मैं पांच लाइन के पांच पैराग्राफ लेना चाहता हूँ, मैंने यहाँ पे पांच को टाइप कर दिया। इसके बाद दोस्तों आपको शिफ्ट बटन को दबा के यहाँ पे जो आपका कोष्टक है उसको बंद कर देना। इसके बाद आपको अपने कीबोर्ड से एंटर बटन को प्रेस कर देना है। जैसे आप एंटर बटन को प्रेस करें तो आप देखें आपका पांच पैराग्राफ आ जाएंगे, पांच लाइन देख सकते हैं one two three four five, पांच लाइन आपकी आ चुकी हैं। और पांच पैराग्राफ देख सकते हैं one two three four five, पांच पैराग्राफ आपके आ चुके हैं। दोस्तों इस तरीके से आप पैराग्राफ ले सकते हैं। इसके बाद दोस्तों हमारी जो चौथी ट्रिप टिप्स एंड ट्रिक है वो बहुत ही खतरनाक वाली है। चलो मैं आपको बताता हूँ, यानी किसी भी नंबर को आप मल्टीप्लाई कैसे कर सकते हो, जोड़ कैसे कर सकते हो, माइनस कैसे कर सकते हैं। जैसे मान लो आपके पचास पचास इस तरह से जोड़ है, इसको आप कैसे जोड़ सकते हैं। जैसे आप यहाँ पे बीस में और यहाँ पे तीस में मल्टीप्लाई करना कैसे कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पे हंड्रेड में से फिफ्टी घटाने तो आप कैसे घटा सकते हैं, चलो मैं आपको प्रैक्टिकली सिखाता हूँ। जैसे मान लो मैं यहाँ पर आपको सिखाने वाला हूँ, जैसे मान लो आपको यहाँ पे मैंने दे दिए फिफ्टी, ठीक है, फिफ्टी मुझे यहाँ पे फिफ्टी इतनी बड़ी संख्या जोड़नी, जैसे मैंने ये, ये संख्या लिखी इतनी बड़ी, ठीक है, ये संख्या मुझे जोड़नी है, काउंट करनी है, और मैं यहाँ पे लिखता हूँ प्लस, सॉरी यहाँ पे बैक स्पेस देके प्लस, इस तरीके से ये संख्या मैंने लिख ली, ये संख्या मुझे काउंट करनी है इतनी बड़ी, तो कैसे कर सकता हूँ। तो आपको कुछ नहीं करना, आपको सिंपली क्या करना है, आपको यहाँ पे आना है, ठीक है। यहाँ पे आपको कंट्रोल के साथ एफ नाइन को प्रेस करना होगा। कंट्रोल के साथ एफ नाइन को प्रेस करने के बाद आपको यहाँ पे इक्वल का साइन लगाना है। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे पहली वाली संख्या को यहाँ पे कॉपी कर लेना जो आप जोड़ना चाहते हैं। तो मैं सिंपली दोस्तों यहाँ पे पहली वाली संख्या को कॉपी कर लूँगा इस तरीके से और यहाँ पे लिख दूंगा, देख सकते हैं इस तरीके से कंट्रोल हुई। इसके बाद दोस्तों आपको प्लस का साइन लगाना होगा। इसके बाद दोस्तों दोस्तों आपको दूसरी संख्या को यहाँ पे कॉपी कर लेना है। दूसरी संख्या कॉपी करने के बाद आपको फिर से यहाँ पे पेस्ट कर देना है, ठीक है, पेस्ट कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना होगा, आपको कुछ नहीं करना, आपको सिंपली अपने कीबोर्ड से एफ नाइन बटन को प्रेस कर देना है। चलो मैंने यहाँ पे एफ नाइन को प्रेस कर दिया। जैसे मैं एफ नाइन को प्रेस करूँ आप देखेंगे आपका ये काउंट आ जाएगा। आप अपने मोबाइल से भी काउंट करके देख सकते हैं कि काउंट हमारा सही है कि गलत है, जैसे कि आपको दिखाई दे रहा होगा। दोस्तों इसी तरीके से आप यदि माइनस करना चाहते हैं, घटाना चाहते हैं, तो आपको प्लस के साइन की जगह आपको सिंपली माइनस का साइन लगाना है और आपको एफ नाइन को प्रेस कर दे तो आपका माइनस हो जाएगा। दोस्तों इसी तरीके से यदि आपको यहाँ पे मल्टीप्लाई करना है तो आपको सिंपली यहाँ पे मल्टीप्लाई के यहाँ पे साइन लगा देना होगा शिफ्ट के साथ और आपको एफ नाइन को प्रेस कर दे तो आपका मल्टीप्लाई हो जाएगा, जैसे कि आपको दिखाई भी दे रहा होगा। दोस्तों इस तरीके से आप यहाँ पे मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं और आप यहाँ पे सिंपली प्लस कर सकते हैं, माइनस कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा।
दोस्तों नंबर फाइव वाली जो हमारी टिप्स एंड ट्रिक आती है, यदि मान लो आप कोई टेबल वगैरह है आपके पास, उसमें यदि आप एवरेज निकालना चाहते हैं, मैक्सिमम संख्या निकालना चाहते हैं, मिनिमम संख्या निकालना चाहते हैं, तो आप कैसे निकाल सकते हैं। चलो दोस्तों मैं आपको प्रैक्टिकली सिखाने वाला हूँ। जैसे ये मेरी टेबल है मेरे पास, ठीक है, इसमें से दोस्तों मैं ये पता करना चाहता हूँ इसका एवरेज कितना है, तो सिंपली आप एवरेज निकाल सकते हैं। आपको क्या करना है, चलो मैं आपको बताता हूँ। आपको सिंपली यहाँ पे कंट्रोल के साथ एफ नाइन को प्रेस करना, इसके बाद आपके सामने करली ब्रैकेट आ जाएगा। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, इक्वल का साइन लगाना है। इसके बाद आपको यहाँ पे लिखना होगा एवरेज, ठीक है, एवरेज इस तरीके से। एवरेज लिखने के बाद आपको क्या करना होगा, मैं सिंपली इसको थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ इस तरीके से, ताकि आप सिंपली यहाँ पे आपको समझ में आ सके। इसको भी थोड़ा इस तरीके से कर लेता हूँ, ठीक है। देख सकते हैं मैंने यहाँ पे ज़्यादा बड़ा हो गया दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं, हाँ इतना कर लेता हूँ, ठीक है। तो मेरा कहाँ गया संख्या ये गई, ठीक है। मैंने यहाँ पे लगाया इस तरीके से। एवरेज लिखने के बाद आपको क्या करना होगा, आपको सिंपली शिफ्ट के साथ यहाँ पे कोष्टक लगाना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे लिखना होगा एबव। एबव लिखने के बाद आपको सिंपली कोष्टक को बंद करना होगा। इसके बाद आपको अपने कीबोर्ड से एफ नाइन को प्रेस करना है। जैसे दोस्तों आप एफ नाइन को प्रेस करेंगे, आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पे रिजल्ट आ जाएगा एट्टी नाइन, यानी आपका एवरेज कितना है यहाँ पे एट्टी नाइन आ रहा है। यानी जो हमारी इतनी संख्या है इसको हम एट्टी नाइन बांट देंगे तो हमारी बराबर संख्या आ जाएगी। दोस्तों इसी तरीके से आप यहाँ पे यहाँ पे मैक्सिमम संख्या भी निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे, चलो मैं आपको बता दूँ। आपको कुछ नहीं करना, जहाँ पर आपने एवरेज लिखा है, जहाँ पर आपने एवरेज लिखा हुआ है वहाँ पर आपको लिख देना एम ए एक्स मैक्सिमम। इसके बाद आपको अपने कीबोर्ड से एफ नाइन को प्रेस कर देना है, तो आपकी सबसे बड़ी संख्या आ जाएगी, देख सकते हैं नाइन्टी एट। आप इसमें देख सकते हैं सबसे बड़ी संख्या हमारी नाइन्टी एट हो जाती है। इसके बाद दोस्तों यदि आप मिनिमम निकालना चाहते हैं तो आपको कुछ नहीं करना, आपको सिंपली मैक्सिमम की जगह मिनिमम लिख देना और आपको एफ नाइन को प्रेस कर देना है। तो देख सकते हैं मिनिमम संख्या आपकी सेवेंटी एट आ जाएगी। देख सकते हैं आपको इसमें सेवेंटी एट सबसे कम संख्या है। तो देखा दोस्तों आपने, इस तरीके से दोस्तों आप यहाँ पे एवरेज निकाल सकते हैं, ठीक है, और आप यहाँ पे मैक्सिमम संख्या निकाल सकते हैं, मिनिमम संख्या निकाल सकते हैं। तो देखा दोस्तों आपने, ये थी हमारी कमाल की MS Word की पांच टिप्स एंड ट्रिक। दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक जरूर कर देना और कमेंट सेक्शन में जाके ये भी बता देना आपको वीडियो कैसा लगा। और दोस्तों मुझे ये भी कमेंट में बताना कि आपको इनमें से कौन सी शॉर्टकट की अच्छी लगी और आपको कौन सी शॉर्टकट की पहले से पता थी, और यदि इससे संबंधित और भी आपको शॉर्टकट की पता है और भी टिप्स एंड ट्रिक पता है तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।